प्रवल गड़ के साथ बेस विलेड ठाकवरवाडी में मेरे पीछे देख रहे हो आप ये साइड है कलाव अंतिन दूर इसके पास में प्रवल गड़ चलो चलते जाते हैं एक्स्प्लोर करते वहाँ पे वहाँ है पार्किंग रॉट वहां से चलके हमने यहां से स्टार्ट किया हमारा जर्नी समुद्र सता से तेवी सो फिट ऊची खड़ी पहाड पर बना है ये किल्ला प्रबलगड आज के इस ट्रैक में मुझे कंपनी दे रही है मेरी फ्रेंड प्यू हमने सायद्री रिंज के काफी सारे ट्रैक एक साथ किये है 2020-2021 में होफफुली आगे भी बहुत सारी करेंगे है अनप यू येस लेट्स गो प्रबलगड रायगड डिस्टिक के माते रन और पन्वेल के बीच में ये गड़ है ट्रैक के 15-20 मिट के बाद एक इसा सीधा रूट जा रहा है और एक उपर की दरफ रूट भी जा रहा है जो मार्किंग दिया हुआ है यहां से थोड़ा टाइम कम लगेगा यह थोड़ा लॉंग रूट है तो यहीं से जाईए उपर बैस ट्रैएगा एक पॉइंट से वैली का व्यू देखिए प्रॉब्लम तो है सबके साथ बस नजरिये की बात आजाओ पाड़ो पर प्रॉब्लम का सलुचन मिल जाएगा आपको चलिए आगे एक्स्प्लोर करते हैं हम यह रूट से आए शॉट कड़ वाले अगर आप लॉंग कट से आओगे तो यह रूट है और दोनों जॉइंट होते हैं यहाँ पर एक प्लैटो है चलो बताता हम उपर प्लैटो पर क्या है यहाँ पर रेश्ट करके इस तरफ आगे उपर का कंटिन्यू कर सकते हो जाने का पहाड़ो वाली मैगी इस मैगी का स्वाद ही अलग रहता है प्रबल गड को मुरुणजन नाम से भी जाना जाता था 1657 में चत्रपति शिवाजी महाराज ने ये गड को जीत कर मुरुणजन का नाम से कर दिया प्रबल गड गनेश जी हनुमान जी के आइडल मुशली आपको महाराज के सब फोट्स पे दिखेंगे और यहां से रास्ता जाता है उपल प्रबल माचे के लिए यह है Kalafantin durg, यह है Prabel amor देखने में Kalafantin durg बड़ा दिखता है पर सबसे बड़ा है उससे भी बड़ा है Prabel गड मेरे पीछे है Kalafantin Durg और Prabel गड़ दोनों के बीच में इसा V-section बना हुआ है जब आप मातिरण गए वहां पे Sunset पोईंट है वहां से जहां से सन सेट होता है दो मांटन के बीच में से जो वी सेक्षन है वो यही दिखता है यही दो गड़ है कलावंतिन और प्रबल गड़ प्रबल महची प्लेटोप पर आपको ऐसे साइन्स दिखेंगे जोगाव की तरफ जाके डिवाइड होते एक प्रबलगड और एक कलावंतीन दुर्ग के लिए यहाँ से दिख रहा है हमें दोनों भी कलावंतीन और प्रबलगड लेफ सेड का रूट है कलावंतीन दुर्ग के लिए और हमें जाना है प्रबलगड जो की राइड सेड पर है प्रबलगड के पूरब में है उलस नदी पच्चिम में है गाड़ी नदी दक्षिन में है पातर गंगा, मानिक गड़ और कर्णाना किला है बहाँ सामने है कलावंतीन दुर्ग और यह है प्रबलगड कलावंतीन दुर्ग से आने का रस्ता यह है जिसको रेंज ट्रेक करना है दोनों भी गड़ एक ही दिन में करना है तो यह शॉटकट रूट है जो डिरेकली कलावंतीन के लिए जाएगा हमने गड़ का ट्रेक स्टार्ट किया था वो गाव से टाकुरवडी गाव वहां से माउंटन टर्न होके आई यह प्रबल मचे प्लाटो प्लाटो पे गाव बसावा दिकरा है रहां से चलके इस सरफ आए प्रबल गड़ के लिए एक गंटे का ऐसे रॉक पैच है जो लीट करता है प्रबल गड़ के टॉप के लिए प्रबल गड़ का मुख्या प्रवेशद्वार यह भगवा जंडा दिखा है वहां से में एंटरंस गेट है वहां से और फोर्ट पे आपको वाटर टैंक्स भी दिखेगा इसका पानी पीने लायक नहीं है प्रबल गड़ के टॉप पे और टॉप पे फ्लैट प्लैटो है दो से तिन किलोमेटर का और आपको यहां पे ऐसा बोड दिखेगा जहां पे लेफ सेड पे कलावंतिन दूर्ग यह रूट है इसका यहां से आपको ड्रोन व्यू दिखेगा आपको कलावंतिन दूर्ग का सो चलिए बढ़ते आगे प्रबल गड़ के टॉप पे आके एक फ्लैट प्लैटो पूरा दो से तीन किलोमेटर का बड़ा डायमेटर का प्लैटो है पूरा घना घना हराबरे पेड़ यहां पे काफे थंडा महुल है इनिचली ब्रिटिश के राज में यह हॉलिडे डेस्ट से देखने के लिए सो पहुच गए हम एक ऐसे स्पॉर्ट पे प्रबल गड़ के जहां से कलावंतिन का व्यू देखिए कलावंतिन डूर्ग का व्यू प्रबल गड़ से वो देखिए स्टेप्स 70-80 डिग्री रॉपकर इप स्टेट्स कलावंतिन के टॉप पर भी गए है हम देखिए उसकी क्लिप रबल गड़ से आपको चंदेरी गड़ बलंग गड़ मस महल और कलावंतिन डूर्ग दिखेगा तो अभी हम दूसरे साइड एक्स्प्लोर करते हैं चलिए बढ़ते हैं तो यहां पर हमें दिखता है राजवाडा के कुछ अउशेष् सो यह है राजवाडे के कुछ रिमेनिंग्स अभी हम एक राजवाडे के अंदर है यह उसके कुछ रिमेनिंग्स है तूटा फूटा सा है थोड़ा फोर्टिफिकेशन है और यह विंडो है यहां हमने एक अभी राजवाडा एक्स्प्लोर किया कुछी दूरी पे है दूसर वाराजवाड़ा, यह भी रुइन कंडिशन में है, ऐसे लाइन से चार राजवाड़े, प्रबलगड के टॉप पे पोचने के लिए डाई से तीन गंटे लगे, और उपर प्लाटो एक्स्प्लोर करने के लिए मिनिमम एक से दो घंटा कम से कम लगता है, क्योंकि प्लाटो इतना बड़ा है, कि पूरे एक्स्प्लोर करने जाओगे, आप तो तीन से चार घंटा इधर चले जाएंगे, और शाम हो जाएगे आपकी, और पैचेस काफी रॉक की है, और एग्जॉस्टिंग है, तो पानी अगर पसंद आया है, तो लाइक जरूर करिये, चैनल पे अगर नए हो, तो सब्सक्राइब करके बंजे ये फैमिली का हिस्सा, ऐसी ही नई वीडियो जाती रहेगी, कीप सपोर्टिंग, चेर्स